तो नए चयनकर्ताओं का अनाउंसमेंट BCCI ने कर दिया है and guess what, chetan sharma ji is back, जिसके बारे में ऑलरेडी SPORTS TALK ने आपको पहले बताया था कि हो सकता है कि चेतन शर्मा चीफ सेलेक्टर की भूमिका में फिर से आपको नजर आए और एग्जैक्टली वही हुआ है। तो आपको बता दें कि कौन-कौन से चयनकर्ताओं को चुना गया, जो पांच चयनकर्ता चुने गए उसमें चेतन शर्मा जी जो हैं वो चेयरमैन ऑफ सिलेक्शन कमेटी होंगे, यानी कि उसी पद पर जहां पर कि उनको सैक किया गया था दोबारा उसी पद पर वो चुनकर आ गए, यानी कि चेतन शर्मा जी की जगह जो है चेयरमैन के तौर पर बिल्कुल सॉलिड नजर आ रही है। इसके अलावा शिव सुंदर दास ये भी चुनकर आए गए हैं और test matches already team India के लिए खेल चुके हैं। सुब्रतो बैनर्जी को चुना गया है, इसके अलावा सलील अंकोला हैं और श्रीधरन शार्थ, ये, ये पांच नाम हैं जिनको कि चयनकर्ता का रोल दिया गया है। एक बार फिर से मैं रिपीट कर देता हूं, चेतन शर्मा जी जो कि चीफ ऑफ सिलेक्शन कमेटी होंगे, शिव सुंदर दास हैं, इसके अलावा सुब्रतो बैनर्जी हैं, सलील अंकोला हैं और श्रीधरन सार्थ, यू नो, इनको इस पांच सदस्यीय जो चयन समिति बनाई गई है उसमें इन नामों को शामिल किया गया। और उम्मीद करते हैं कि कम से कम चेतन शर्मा जी जो काम अपने पहले टेन्योर में नहीं कर पाए वो कम से कम दूसरे टेन्योर में करके दिखाएं और जोरदार तरीके से टीम को चुने, बिना मतलब कि कहते हैं ना कि ज्यादा इधर उधर के सोचे, जो प्लेयर परफॉर्म करे उनको टीम में रखें, अगर बड़ा कॉल लेना हो तो वो भी लेने में ना हिचकिचाएं और अपनी तरफ से टीम को चुने। मेरे ख्याल से शायद इसीलिए BCCI ने दोबारा इनको मौका दिया है कि शायद इस बार कुछ बेहतर रिजल्ट ये ला कर दे। तो उम्मीद तो बहुत ज्यादा है, लेकिन चयन समिति के बारे में ये अपडेटेड इंफॉर्मेशन आई थी जो मैंने आपके साथ में शेयर कर दी। आप लगातार बने रहिए SPORTS TALK के साथ में, पल पल की इंफॉर्मेशन आपको यहां पर मिलती रहेगी।